नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करेंगे abphylline capsule के बारे में। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फ़ायदे हैं, सावधानियां और इससे आपको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं। जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Abphylline capsule सन फार्मा का बेस्ट प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस है एक सौ पैंतीस रुपये पर स्ट्रिप। इसका कंटेंट्स होता है acebrophylline 100 एम जी। इस capsule का यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ये एक शेड्यूल एच ड्रग है, तो इस कारण आप इसका यूज़ स्पेशली डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। ये capsule आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। Abphylline capsule एक म्यूकोलाइटिक और ब्रोंकोडायलेटर है। इस capsule का उपयोग अस्थमा और सीओपीडी में किया जाता है। जैसे कि अगर आपको दमा, ब्रोंकाइटिस, श्वास चढ़ने की वजह से चलने वाली खांसी, छाती में जकड़न होना, फेफड़ों में सूजन आ जाना और सांस लेने में तकलीफ होना, गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई देना जैसी स्थितियों की प्रॉब्लम है, तब इस capsule का यूज़ मरीज़ के लिए काफ़ी इफेक्टिव है। ये capsule एयरवेज की मांसपेशियों को शिथिल करता है और म्यूकस को भी ढीला करता है, जिससे कफ निकल जाता है और सांस लेने में आसानी होती है। सीओपीडी की अगर बात करें तो सीओपीडी यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ वह फेफड़ों का विकार है जहां फेफड़ों में हवा का प्रवाह अवरुद्ध हो जाता है, जिससे मरीज को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है और खांसी चलने लग जाती है। तो उस कंडीशन को नियंत्रण में लाने के लिए इस capsule का यूज़ किया जाता है। सावधानी की अगर बात करें तो अगर किसी को हार्ट डिसीज़ है, लीवर डिसीज़ है या फिर किडनी डिसीज़ है, साथ ही अगर कोई प्रेग्नेंट वुमन है या फिर कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, तो ये सभी लोग इस capsule का यूज़ करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो नॉर्मली इसका डोज एक एक capsule भोजन के बाद सुबह शाम लेना होता है। इसे आप खाली पेट ना लें, पर अगर पेशेंट की स्थिति ज़्यादा ख़राब है, उसको श्वास ज़्यादा चढ़ रहे हैं, तब ऐसे में इसका डोज डॉक्टर चेंज भी कर सकते हैं। एक चीज़ जरूर ध्यान रखें कि इसका यूज़ आप खाली पेट ना करें, इसे भोजन के बाद में ही यूज़ करें। साइड इफ़ेक्ट की अगर बात करें तो जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो हैं पेट खराब होना, बेचैनी होना, नोजिया और वॉमिटिंग होना और आपको हेडेक हो सकता है। हो सकता है इन सभी साइड इफ़ेक्ट के अलावा भी आपको कोई अदर साइड इफ़ेक्ट नज़र आए। अगर कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं तब ऐसे में इसका यूज़ बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video ज़रूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगता है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.